दोस्तों सबको राधे राधे। आज हमारे यहाँ बन रहा है दोस्तों कढ़ी, बेसन वाली कढ़ी यूपी स्टाइल में। तो पहले हम ये देखिए हमने पानी ले लिया, उसके अंदर डाल रहे हैं दो चम्मच बेसन। इसका हम घोल बना लेंगे। ये देखिए दोस्तों। तो दोस्तों कढ़ी बनाने के लिए या तो आप दही से भी कढ़ी बना सकते हैं या कचरी से भी बना सकते हैं, जो हम चना दाल को पीस करके बनाते हैं। बट हमारे यहाँ जो आज बन रहा है वो बेसन की कढ़ी बन रही है और साथ में जाएगा ये उसमें आम। न्यू रेसिपी है दोस्तों, आप बिल्कुल देखिएगा और हमें कमेंट करके बताइएगा कि आप लोग क्या ऐसे बनाते हैं। तो आज हमारी जो कढ़ी बन रही है आम वाली कढ़ी बन रही है और बहुत टेस्टी और यमी बनने वाली है। अब इसमें हम डालते हैं हल्दी पाउडर, ये हमने हल्दी पाउडर डाल दिया है और इसको मिक्स कर लेंगे। दोस्तों ये देखिए हमारा जो बेसन है वो घुल के तैयार हो चुका है और अब इसमें हमारा जो दोस्तों हमारा जो बेसन का है घोल वो तैयार हो चुका है। अब हम पकौड़ी की तैयारी करते हैं। तो इधर पकौड़ी हमने मिक्स करके रख लिया था, आलू प्याज की पकौड़ी। तो दोस्तों ये देखिए हमारा जो पकौड़ी है वो पूरी तरह से फ्राई हो चुका है, देखिए लाल हो चुका है। तो अब इसको छान करके हम इस तरह से निकाल के रख लेंगे। अब मसाले की तैयारी करते हैं। तो दोस्तों मसाले के लिए हमें चाहिए लहसुन, प्याज, ज़रा सी प्याज, और इसको हम सारे को पीस पीस लेंगे। और ये देखिए सुंदर क्या दोस्तों हमारा मसाला दिख रहा है। तो दोस्तों इधर हमारी जो कढ़ाई है वो भी गर्म हो चुकी है। हम इसमें डाल दिए हैं सरसों का ऑयल। अब इसमें जाएगा मेथी और मिर्च का फ़ोरन, जो कि दोस्तों जो कढ़ी का है, जो स्वाद है, जो इन्हांसमेंट बढ़ जाता है, ये गया है इसके साथ हींगराज इतना ढेर सारा। दोस्तों हींगराज डालने से क्या होता है, आपको पाचन होता है और आपको डाइजेशन में हेल्प करता है। और अब इसके साथ हमारा मिक्स हो गया है प्याज। तो दोस्तों अभी प्याज को और सारे जो हमने डाला है इसमें हिंगराज है और लहसुन है, इसमें मिर्च है, तो ये सबको अच्छी तरीके से भून लेंगे दोस्तों बढ़िया तरीके से, और बीच में चलाते रहेंगे ताकि इसमें नीचे सटे ना। अभी चला गया हमारा मसाला, बहुत ही सिंपल मसाला है दोस्तों। तो अब इसको अच्छी तरीके से अपने क्या है कढ़ी के ग्रेवी को, उसके मसाले को हम अच्छी तरीके से फ्राई कर लेंगे। अभी देखिए अभी तो किनारे किनारे दिख रहा है दोस्तों। और अब इसमें जाएगा अपना इंग्रेडिएंट जो कि गया हल्दी, ज़रा सी हल्दी, ज़रा सी हल्दी पाउडर गई है दोस्तों। अब इसमें इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और इसको जब तक भूनेंगे कि हमारा जब तक जो हमारा मसाला है वो जब तक ऑयल नहीं छोड़ देता है दोस्तों। तो हमारा मसाला जैसे ही ऑयल छोड़ेगा तो इसका मतलब हमारा जो मसाला है वो रेडी हो चुका है इसमें बाकी पानी ऐड करने के लिए। तो दोस्तों अब इसमें हम इसको चलाते रहेंगे दोस्तों बीच बीच में ताकि कढ़ाई में नीचे ना जले।
तो
सो जाऊँ। यहाँ
तो दोस्तों अभी देखिए हमारा मसाला भुना नहीं है पूरी तरह से। अभी जैसे ही हमारा मसाला भुन जाता है तो इसमें हम डालेंगे अपना बेसन का घोल जो हक्की जो कि हमने तैयार कर रखा है दोस्तों। ये गया हमारा बेसन का घोल इसके अंदर। और दोस्तों एक चीज़ ध्यान आप लोग को हमेशा से रखना है कि इसको हम चलाते रहना है जब तक कि इसमें से बॉयल उबाल अच्छे से ना आ जाए। अगर मान के चलिए उबाल नहीं आया और आपने इसको बंद कर दिया तो आपका जो है कढ़ी वो फट जाएगी, दूध अलग हो जाएगा और पानी अलग हो जाएगा। तो दोस्तों एकदम मेहनत बेकार हो जाएगा। तो आपको इसी तरीके से करना है जैसा हम आपको बता रहे हैं कि कढ़ी डालने के बाद इसको हल्के हाथों से चलाते रहना है कम से कम पंद्रह मिनट, दस से पंद्रह मिनट अभी के टाइम में। तो अभी देखिए दोस्तों हमारा जो है कढ़ी के अंदर कितना बढ़िया उबाल आ चुका है। तो दोस्तों हमारे कढ़ी के अंदर देखिए उबाल आ चुका है और अब कढ़ी हमारी करीब करीब पक चुकी है अच्छे तरीके से। और इसको बीच में चलाते रहिए दोस्तों, नहीं तो देखिए आपकी कढ़ी बिल्कुल फट जाएगी। अब इसमें गया देखिए हमारे कढ़ी का आन बान शान, ये अपने पेड़ का आम। तो क्योंकि हम दोस्तों बना रहे हैं कढ़ी, आम वाली कढ़ी, जो कि पहले ज़माने में बनती थी, जिस समय कुछ खाने के लिए नहीं रहता था तो आम का गुरामा बन जाता था, आम की चटनी बन जाती थी। तो आम का बहुत ही इस्तेमाल होता था दोस्तों पुराने ज़माने में। तो दोस्तों देखिए हमारा जो है कढ़ी वो पूरी तरह से बॉयल हो चुका है, बढ़िया उबाल आ रहा है। तो दोस्तों अभी क्या करेंगे, हमारा देखिए धीरे धीरे इसमें आम भी जो है हमारा वो पक रहा है। ये देखिए दोस्तों, तो थोड़ा सा और इसमें ग्रेवी हम इसको सटा लेते हैं। तो ग्रेवी तो ऑलमोस्ट दोस्तों आपकी ये रेडी हो चुकी है सर्विंग करने के लिए, मगर जो इसमें एक चीज़ इंग्रेडिएंट बचा हुआ वो मिसिंग है। तो सबसे इम्पोर्टेंट इसमें जाएगा आपका। तो दोस्तों अभी हमारे कढ़ी के अंदर जाएगा पकौड़े, because कढ़ी पकौड़े बन रहे हैं। तो तो दोस्तों पकौड़े सारे के सारे जितने पकौड़े हैं वो सारे के सारे आप कढ़ी में डाल दीजिए और हम इसको फ्लेम जो है इसका बंद कर देते हैं, क्योंकि जो कढ़ी है वो हमारे पकौड़े के साथ पूरी तरह से एब्जॉर्ब हो जाएगी। फाइनली दोस्तों ये देखिए हमारा कढ़ी पकौड़ा रेडी हो गया, जो कि आम वाला हमारा कढ़ी पकौड़ा है। खाने में स्वाद भी है, टेस्ट भी है और मस्त भी है दोस्तों। तो प्लीज़ दोस्तों मेरे चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए। Thank you.